नमस्कार, मैं आमिर इस्तकबाल करता हूं KTN News में। हम मौजूद हैं कटिहार में और कटिहार के पूर्व में रहे जिला उपाध्यक्ष छाया तिवारी जी हैं हमारे साथ, उनसे सीधा बात करेंगे। 9 साल बेमिसाल भाजपा इन दिनों मना रही है, क्या उद्देश्य क्या है, 9 वर्ष में उन्होंने 9 साल में 9 योजनाओं के बारे में जानेंगे। छाया तिवारी जी से सीधा बात करते हैं एक्सक्लूसिव। जी, सबसे पहले स्वागत करता हूँ KTN News में मैम। या फिर बताएं कि 9 साल बेमिसाल भाजपा मना रही है, क्या मकसद क्या है?
9 साल बेमिसाल में भाजपा का ये मकसद है कि जो भाजपा की सरकार 9 साल में अपने कामों को जनता को, जो जनता समझ रही है, वो शायद उससे ज़्यादा मोदी सरकार ने काम किया है। और शायद बहुत कम जनता को ये मालूम है कि मोदी सरकार क्या-क्या कर रही है, क्योंकि जो सरकार करती है वो जनता को जानना ज़रूरी होता है। और जनता अगर नहीं जानेगी उनके बारीकी से काम को कि जो भारत सरकार कर रही है काम, उससे आने वाले भविष्य में क्या लाभ हमको होने वाला है, क्योंकि विपक्षी दल जो है बरगलाने का काम करती है, वो तो कुछ करती नहीं है। आप जैसे एक कार्य को देख लीजिए, राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे, तो भारत तो टूटा नहीं था पहली बार।
मैम, मैंने आपसे, मेरा सवाल है, 9 साल में भाजपा ने किया क्या?
नहीं, हम नहीं नहीं उसी नहीं नहीं उसी मुद्दे पर आ रही हूँ।
कांग्रेस की बात नहीं, सीधा 9 साल में।
तो जब भारत जोड़ो यात्रा कर रहे थे तो भारत टूटा तो नहीं था। भारत को जोड़ने का काम अगर किसी ने किया है तो प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने किया है, क्योंकि हमारा जो धारा 370 था वो कहीं ना कहीं हमको अखरता था कि जम्मू कश्मीर जैसे राज्य भारत से लगता था कि अलग है, वहाँ अलग झंडा फहराया जाता था, क्योंकि 370 धारा लागू था, उसको मोदी जी ने ख़त्म करने का काम किया। और जब राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा पे चले तो वो ख़त्म कहाँ किए, श्रीनगर के लाल चौक पे। तो ये काम तो मोदी जी को करना चाहिए था ना, उनके रीजन में ये हटा धारा कि आप जाके वहाँ भारत का ध्वज फहरा रहे हैं। तो ये काम मोदी जी की बहुत बड़ी उपलब्धि है, जिस पर कोई बात तक नहीं करना चाहता था, वो काम वो करके दिखाए। तो ये उनका मेरे समझ से तो बहुत बड़ी उपलब्धि है। और जहाँ तक 9 साल बेमिसाल है, तो इसका नाम ही है कि से, सेवा, सुशासन और गरीब कल्याण। तो सेवा तो आप देख ही रहे हैं कि मोदी जी एक गरीब तबके के लिए जो काम किए हैं वो शायद कोई सोच भी नहीं सकता था। पहले क्या था, योजनाएं आती थी और बिचौलिए उसको बीच बीच से ख़त्म कर देते थे, उनको पहुँचता वहाँ से अगर केंद्र से चला 1 रुपया तो 15 पैसा धरातल पे आता था। इस यु, इस दूरदर्शिता को देखकर मोदी जी ने जब जनधन खाते का शुभारंभ किया तो विपक्षी दल कहते थे गरीब के पास पैसा कहाँ है जो आप उसको खाता खुलवा रहे हैं। क्या गरीब को हक नहीं है बैंक जाने का? उसको अपना खाता खुलवाने का हक नहीं है, बैंक का मुंह देखने का भी हक नहीं है। तो मोदी जी ने जीरो बैलेंस पर जनधन खाता के माध्यम से गरीब तबके को जोड़ा। और जो आज कोरोना काल आया, महामारी जो पूरे विश्व को, अर्थव्यवस्था को झकझोर दिया, लेकिन भारत जैसे देश में अर्थव्यवस्था दुगुना हो गया। अगर प्रति व्यक्ति की आय आप देखेंगे जो पहले थी वो आज दुगुना हो चुकी है। तो वो जनधन खाता का जो मुख्य उद्देश्य था वो कोरोना काल में दिखा कि मोदी जी ने पाँच पाँच सौ रुपये करके जो गृहिणी थी, जिनके नाम से गरीब तबके की महिलाएं थी, उनको पाँच पाँच सौ रुपये करके उनको खाते में भेजा और सीधा पाँच सौ रुपया भेजा तो पाँच सौ रुपया ही पहुंचा और तीन बार में पंद्रह सौ रुपया उनको खाते में आया।
मैडम एक बात कहना चाहेंगे कि जब आपने बात किया राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी, उसके विषय में कांग्रेस तो साफ कहती है उन्होंने इस उद्देश्य से निकाला था, वो नफरत जो फैलाई जा रही थी हिंदू मुस्लिम करके वोट का किया जा रहा था, उसे नफरत को ख़त्म करने के लिए उसका उद्देश्य यही था भारत जोड़ो यात्रा का कि नफरत भाईचारगी से सब रहे, नफरत खत्म करे। जो लगातार कांग्रेस ये भाजपा पर आरोप करते आ रही है कि भाजपा जब भी चुनाव होती है तो धर्म के आधार पर करती है, वोट लेती है।
ये तो कांग्रेसियों को सोचना चाहिए कि धर्म के आधार पे आप बंटवारा क्यों करते हैं, एक ही देश है और दो कानून क्यों लगाते हैं। ये तो कांग्रेसियों को शर्म आनी चाहिए कहने में कि आप दोहरा नीति क्यों अपनाते हैं, आप हिंदू मुस्लिम क्यों करते हैं, दोनों के लिए सेम कानून क्यों नहीं लाते हैं। आप क्या कभी इस मुद्दे पर लाए कि हमारा जो, हमारी जो बहन बेटी है, क्या हिंदू की बहन बेटी और मुस्लिम की बहन बेटी में कोई फ़र्क है? क्या हमारे 21 साल की जो बच्चियां हैं वो मुस्लिम में आप अठारह पंद्रह साल में शादी कर देते हैं, क्यों कर देते हैं? क्या बच्ची नहीं है वो किसी की? क्या वो इंसान नहीं है? आपको ये इस मुद्दे पर भी कुछ बोलना चाहिए, उनको शर्म आनी चाहिए कांग्रेसियों को कि हिंदू मुस्लिम करके वो केवल वोट बैंक बटोरते हैं। आज तीन तलाक का मैटर हो, मोदी सरकार जी ने ख़त्म किया तीन तलाक। अगर मोदी सरकार नहीं रहती तो आज महिलाओं की क्या स्थिति थी, मुस्लिम महिलाओं की, कि कोई, कोई तलाक तलाक कह दिया वो बेचारी को तलाक हो गया। आज उनको राइट मिला, अपना अधिकार मिला महिलाओं के लिए। मैं खुद महिला हूँ और इस बात को जानती हूँ कि कितना दुख दर्द होता है किसी महिला के लिए अगर उसका पति उसको तलाक दे देता है। तो ये दो कानून क्यों लगा के रखे हैं? मोदी जी ने इसको भी खत्म किया, तीन तलाक को, महिला को एक जीने का अधिकार दिया। मुस्लिम और हिंदू के राजनीति तो वो करते हैं, कांग्रेसी करते हैं। मोदी जी ने तो सभी को एक समान धारा में लेके काम करने का काम किया। वो किसी भी कास्ट की महिला हो।
मैडम, भाजपा बिहार के लिए, खासकर बिहार के लिए क्या कुछ किया अभी तक?
बिहार के लिए जो अन्य राज्यों के लिए कर रही है वो बिहार के लिए भी कर रही है।
बिहार में ऐसी कोई योजना है जो धरातल पर उतर पाई हो?
बिहार में कितनी सारी योजना मैं बताऊं, आप गरीब कल्याण योजना है, किसान के लिए जो छः हज़ार रुपया खाते में आ रहा है किसान के, क्या बिहार के किसानों को नहीं मिल रहा है? क्या मुद्रा योजना जो है, लोन जो युवाओं को मिल रहा है वो बिहार के खाते में नहीं आ रहा? सुकन्या समृद्धि योजना क्या बिहार की लड़कियों के लिए उसको नहीं आ रहा है? आज अभी एक योजना आपको महिलाओं के लिए नया लॉन्च हुआ है, याद नहीं आ रहा हमें, लेकिन वो केवल महिलाओं के लिए ही है। जो बैंक में सबसे ज़्यादा पोस्ट ऑफिस की योजना है वो महिलाओं के लिए ही है। तो महिला के लिए सुकन्या योजना जो है वो क्या बिहार में उज्ज्वला योजना, ये सब क्या बिहारियों को नहीं मिल रहा?
उज्ज्वला योजना की बात कर रहे हैं मैडम, मैंने खुद ग्राउंड स्तर पर रिपोर्ट किया है और देखा है, आज भी जो महिलाएं हैं ग्रामीण क्षेत्र की, वो लोग कहती है उज्ज्वला गैस के तहत उन्होंने गैस तो मिल गया है, लेकिन गैस भरने का पैसा नहीं, वो आज भी चूल्हे पर खाना बनाने को मजबूर है।
देखिए, आपको गैस दिया गया है और आपको राशन भी जब से कोरोना काल आया गरीब के लिए राशन भी मुफ्त में मिल रहा है, ये आप भी जानते हैं। तो राशन और अब तो टोटल खर्च तो कि कोई भी सरकार आए किसी के घर का तो खर्च नहीं उठा सकती, आपको सुविधा दे सकती है, आप उसका अपनी कमाई से उपभोग कर सकते हैं। आपको मकान अगर पक्के मकान मिल रहे हैं तो पक्के मकान की रंगाई पुताई कौन सरकार करेगी?
ग्रामीण क्षेत्र के लोगों का डायरेक्ट आरोप है कि महंगाई इस स्थिति पर है, इतना चरम पर है कि उन्होंने गैस भरने का पैसा नहीं है, वो खाने का पैसा का वो कैसे क्या करे।
महंगाई अगर भारत को लगता है यहाँ पे बिहारियों को कि महंगाई चरम अवस्था में है, तो मैं एक बात बताना चाहती हूँ, कोरोना जैसे महामारी से अभी हमारा पूरा विश्व जूझ रहा है और भारत ही ऐसा एक देश है जहाँ पे आर्थिक कोई मंदी नहीं है। तो आप कैसे कह सकते हैं महंगाई बढ़ा है?
भाजपा ने इतना
बाहर जाके देखिए कि बाहर की स्थिति क्या है, बाहर की अर्थव्यवस्था क्या है। आप कोरोना से उठे हैं ना, कोरोना जैसे महामारी से, और उस महामारी में मोदी जी ने जो टीकाकरण किया वो काबिले तारीफ है। और देश ही नहीं, अपने देश में ही नहीं, विदेशों में भी मुफ्त टीकाकरण का योजना चलाया।
जब मैडम इतनी भाजपा सरकार ने इतनी योजनाएं उतारा, धरातल इतने लोगों तक पहुंचाया है, तो आज अन्य लोगों वोट चौबीस दो हज़ार चौबीस में चुनाव है, इसको लेकर जनसंपर्क करने का नौबत पड़ रहा है। जब इतनी कार्य किया है इन्होंने तो बिना बोले ही वोट मिलेगा, तो जन जन पहुंचने क्या उद्देश्य?
इसका एक ही कारण है, अभी अभी मैंने इसी बात को कह रही थी कि जनसंपर्क इसलिए ज़रूरी है कि इतनी सारी योजनाएं चल रही हैं, बहुत कम लोग को पता है कि हमारे लिए इतनी सारी योजनाएं चल रही हैं। जैसे पहले क्या होता था, पहले हमारे देश में भी सड़कें बनती थी, आज भी बन रही हैं। लोगों को ये पता नहीं है कि पहले जो सड़क बन रही थी और आज जो सड़क बन रही है उसकी रफ्तार क्या है।
तो चुनाव के वक्त याद आता है क्या?
चुनाव के वक्त ही तो अपने नहीं, हम लोग जनसंपर्क तो लगातार पाँच सालों से कर रहे हैं।
दो हज़ार चौबीस चुनाव है इसको
कोरोना का महामारी हो आ चाहे अभी चुनाव का आप मुद्दा कह सकते हैं, हम लोग, हम तो खुद, आप हमको देखते होंगे कि कभी हम घर में नहीं बैठते, हम जनसंपर्क ही करते हैं। और अपने, हमारी सरकार देखिए, पहले भी अटल जी की सरकार थी जो बहुत ही अच्छे ढंग से काम की, लेकिन जन जन तक अगर आप अपने कार्यों को नहीं बताएंगे तो जनता को बरगलाने का काम विपक्षी पार्टियां करती हैं। ये राजनीतिक दल है, आप अपनी योजना को, अपने कामों को अगर जन जन तक नहीं पहुंचाएंगे तो आप चुनाव में मात खा जाएंगे। तो वो काम हम लोग कर रहे हैं कि अपनी योजना, अपने कार्यों को जन जन तक जनसंपर्क के माध्यम से बता रहे हैं कि मोदी जी, अरे आप इत, ये कहिए कि हमारे जो भारत के धरोहर थे, सांस्कृतिक विरासत थे, जो बाहर चले गए थे बाहर देशों में, वो भी लौट के गिफ्ट के रूप में मोदी जी सांस्कृतिक चीज़ भी लाए। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। जो आपके घर से सामान चले गया था वो सामान भी आपके घर में आ रहा है। और मोदी जी के लोकप्रियता देश में ही नहीं विदेशों में भी बढ़ रही है और विश्व के नेता के रूप में वो उभर के आए। आप स्वास्थ्य के दृष्टि से देख लीजिए, योग दिवस को मान्यता दिलाने वाले मोदी जी, तो वो सब काम को आप जनता के बीच में आप नहीं ले जाइएगा तो जनता आप काम कर रहे हैं कि दूसरी सरकार काम कर रही है, विपक्षी जो कह रही है वो सच है कि आपका काम सच है, तो आपको वो पारदर्श-, पारदर्शिता के कारण जन जन तक जाना ही पड़ेगा। अपने काम को लेके हम लोग एक ये 9 साल बेमिसाल ये बुक भी है जो हम लोग प्रबुद्ध है, जो पढ़े लिखे नागरिक है उनको भी दे रहे हैं कि मोदी जी का, मोदी जी के द्वारा 9 साल में जो जो काम किया गया है उसके लिए।
क्या है बुक में? अच्छा, मतलब सूची है एक तरह से।
जी हाँ,
जी thank you, बहुत बहुत धन्यवाद KTN News से बात करने के लिए, अपना पूरा परिचय दें।
मैं छाया तिवारी भाजपा की पूर्व जिला उपाध्यक्ष हूँ, अभी उत्तर नगर मंडल की प्रभारी हूँ।
तो आपने सुना अभी थी पूर्व में रही उपाध्यक्ष कटिहार जिला की छाया तिवारी जी से सीधा बात आपने सुन लिया है।